फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। बच्चों को नहलाना पेरेंट्स के लिए ना एक बहुत ही बड़ा टास्क हो जाता है, जंग हो जाती है। मैं तो कहती हूँ मुझे बहुत मुश्किल होती थी शिवांश को नहलाने में। मैं उसके पापा को बोलती थी आप इसे पकड़ो, मैं इसे नहलाती हूँ, क्योंकि वो ना बहुत ज़्यादा परेशान करता था हमको। बट जब मैंने उसके लिए एक BathTub लिया ना तो वो बहुत इंजॉय करके नहाने लग गया और उसे बहुत मज़ा आने लग गया। तब से मुझे लगता है कि बच्चों को नहलाने के लिए एक BathTub आपके पास ज़रूर होना चाहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ LuvLap Hippo Bath Tub, जो कि मुझे लगता है परफेक्ट होने वाला है। इसके कई सारे कारण हैं कि आप इसे क्यों लें और कैसे ये आपके काम आ सकता है। सबसे अच्छी बात मुझे इसकी ये लगती है कि ये टू इन वन कन्वर्टेबल, क्योंकि इसे ना आप ज़ीरो से सिक्स मंथ्स के बच्चे के लिए भी यूज़ कर सकते हो, मतलब न्यू बॉर्न baby के लिए भी ये काम आ जाएगा और छः महीने से बड़े बच्चे के लिए भी आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हो। मतलब आपको बार बार अलग अलग साइज़ के BathTub में इन्वेस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पैसा भी बचेगा और काम की चीज़ है, सेफ है, सिक्योर है और बच्चों की सेफ्टी ही हमें सबसे ज़्यादा चाहिए होती है। तो आप इसे डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। इस BathTub की ये बहुत अच्छी बात है कि ये एक्सपेंडेबल है, मतलब आप अपने बच्चे की हाइट के हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। मुझे ये बहुत अच्छा लगा, बहुत ही कंफर्टेबल है और बहुत ही सिक्योर है। मतलब ऐसा नहीं है कि बच्चा इससे गिर जाएगा, बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। बच्चा इसमें खेलेगा, कूदेगा और खुद से नहाएगा। बहुत ही अच्छा मुझे लगा और बहुत ही सिक्योर हो जाता है पेरेंट्स के लिए भी कि बच्चे को हम नहाने के लिए छोड़ते हैं ना तो हमें इस बात का डर नहीं है कि बच्चे को चोट वोट ना लग जाए। बच्चा इसमें बहुत ही आराम से बैठ सकता है और बिल्कुल कंफर्टेबली नहा सकता है। इस BathTub में आपको बाथ सीट भी मिलती है, मतलब बहुत ही अच्छी चीज़ है कि अगर आप बच्चे को बैठा के नहलाना चाहते हो तो आप बाथ सीट को यूज़ कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर है। मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत ही यूनिक फीचर मुझे ये लगा, तो आप बाथ सीट को भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, एक टेंशन पेरेंट्स को होती है कि कहीं हमारा बच्चा BathTub में है, वो एक्साइटमेंट में थोड़ा सा हिलेगा तो BathTub तो नहीं गिर जाएगा, कहीं बच्चे को चोट तो नहीं लग जाएगी। तो वो टेंशन आपको लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये BathTub जो है ना, ये एंटी स्किड लेग्स के साथ आता है, मतलब बच्चा कितना भी हिलेगा डुलेगा ये बिल्कुल भी नहीं हिलेगा, ये बिल्कुल भी अपनी जगह से मूव नहीं होता है। तो आराम से बिना टेंशन के आप बच्चे को नहला सकते हो। इस BathTub को हम दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चे के लिए यूज़ कर रहे हो, ज़ीरो से सिक्स मंथ के बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हो, तो आप इसे एक साइड से ओपन कीजिए, जिसकी वजह से ये स्लांटिंग पोज में हो जाएगा और आप छोटे बच्चे को आराम से लेटा के नहला सकते हो। अगर आपका बच्चा बड़ा है, छः महीने से बड़ा है, आराम से बैठ सकता है, तो आप इसे पूरा अनफोल्ड कर दीजिए और अपने बच्चे को इसमें बैठा के आराम से नहला सकते हो और वो बहुत मज़े से नहा सकता है। आपका एक फीचर है जो बहुत ही बढ़िया मुझे लगा है, वो है सेंसिटिव टेम्परेचर प्लग। बेसिकली क्या होता है, समटाइम्स हम लोग जल्दी जल्दी में ना गर्म पानी डाल देते हैं और बच्चे को गर्म लग जाता है। बट जब आप इस BathTub में बच्चे को नहला रहे हो और गर्म पानी डालते हो ना, तो क्या होता है, ये जो स्टार शेप का एक बना हुआ है ना, इसमें सेंसिटिव टेम्परेचर प्लग, वो अपना कलर चेंज कर लेता है, जिससे कि हमें इंस्टेंटली पता चल जाता है कि भाई पानी गर्म है, ये बच्चे के नहाने लायक नहीं है, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाती है। समटाइम्स बहुत जल्दी जल्दी में मम्मी लोग थोड़ा सा पानी गर्म कर देती हैं और बाद में बच्चे को दिक्कत होती है, तो इस BathTub के साथ आपको वो दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होगी।
एक प्रॉब्लम जो पेरेंट्स को फेस करनी पड़ती है वो है स्पेस की। बहुत बड़ा BathTub अगर आप बच्चे के लिए ले लेते हो तो वो बहुत ज़्यादा स्पेस भी घेरता है। इसके साथ आपको वो प्रॉब्लम भी नहीं होगी क्योंकि ये फोल्डेबल है, इसे आप छोटा कर सकते हो साइज़ में, इसे फोल्ड करना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही लाइट वेट है ये, मतलब उठा के इसे इधर से उधर करना बिल्कुल भी आपको भारी भरकम काम नहीं लगेगा। बहुत ही ईजिली मूव आप इसे कर सकते हो। बहुत ही लाइट वेट है, ड्यूरेबल है और बहुत ही अच्छा मुझे ये लगा। इसके जो एजेस है ना वो बहुत ही सॉफ्ट है, मतलब क्योंकि बच्चा उस टाइम पे नहाते वक्त उसने कपड़े नहीं पहने होते हैं तो उसको ये कहीं से भी चुभेगा नहीं। समटाइम्स क्या होता है, बच्चे के लिए हम इस तरीके का BathTub ले लेते हैं जो चुभता है बच्चे को, जिसमें बच्चा कंफर्टेबली बैठ नहीं पाता। इसके साथ आपको वो दिक्कत भी बिल्कुल भी नहीं होगी। BathTub में आपको मिलता है ड्रेन प्लग भी, मतलब समटाइम्स हम बच्चे को नहलाते हैं, पानी गंदा हो जाता है तो हमें बच्चे को बाहर निकालना पड़ता है और फिर पानी हम चेंज करते हैं, बट इसके साथ आपको ऐसा इशू नहीं होगा। आप ड्रेन प्लग को खोल सकते हो और पानी अपने आप सारा रिमूव हो जाएगा। बंद कर दीजिए और फिर से उसे रिफिल कर लीजिए, तो बच्चे को बार बार BathTub से बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये फीचर बहुत ही अच्छा है। मैं अगर मेरी बात करूँ तो मेरे हिसाब से तो बच्चों को इसमें नहाने में बहुत मज़ा आएगा और पेरेंट्स के लिए भी ये वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। मतलब न्यू बॉर्न से लेके आप एक दो साल तक के आराम से बच्चे को इसमें नहला सकते हो। I hope अगर आपके लिए ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा तो आप वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। अगर आप इस प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हो तो ये अवेलेबल है अमेजॉन पे और LuvLap पे। लिंक मैं आपको दोनों के ही दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you, thanks for watching, bye.